So what is up guys, you are watching tech Guru Khushal और मेरा नाम है खुशाल नागपाल। सो गाइस एक और unboxing आ चुकी है Poco m2 की, जो आप इस समय मेरे हाथ में देख रहे हो। इसकी आज पूरी unboxing होगी और फुल इंप्रेशन एंड review आपको देखने को मिलेगा इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो एंड तक देखना और वीडियो पसंद आती है यार दोस्तों तक शेयर करो और सारे दोस्तों तक लाओ बात, इसलिए मेरे टाइम वेस्ट करते हैं अपनी वीडियो को स्टार्ट। सो गाइज ये हमारे पास है Poco m2 और इसका बॉक्स ब्लैक कलर का है। हालांकि जो Poco C3 था उसका येलो कलर का था, तो बिल्कुल ही कलर कंट्रास्ट है ब्लैक और येलो कलर का, बहुत बढ़िया कलर लगता है। तो फटाफट देख लेते हैं बॉक्स पे का कि यहाँ पे poco लिखा हुआ है, यहाँ पे m2 लिखा हुआ है, Poco m2, और यहाँ पे लिखा हुआ है मेड इन इंडिया और number one quality brand. Poco m2 और Poco m2 दोनों जगह लिखा होगा। फटाफट पहले इसकी थोड़ी सी मेजर स्पेसिफिकेशन के बारे में देख लेते हैं। एक आपको 6.53 इंचज़ की फुल एच डी स्क्रीन देखने को मिलती है और मीडियाटेक का हीलियो जी एटी प्रोसेसर देखने को मिलता है जो ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, और 5000 एम एच की एक बड़ी बैटरी देखने को मिल जाती है और 13 मेगापिक्सल का एल क्वाड कैमरा देखने को मिल जाता है, जो अब अभी हम टेस्ट करेंगे। आप सोचोगे सील ब्रेक मैं कर चुका हूँ क्योंकि ये मैंने ऑनलाइन ऑर्डर करा था, तो मेरे को देखना था अंदर प्रोडक्ट वगैरह सही है कि नहीं है, कि आजकल स्कैम वगैरह बहुत चल रहे हैं, तो क्या करें। तो फटाफट स्टार्ट करते हैं unboxing, आपको मैं दिखाता हूँ। तो गाइस ये Poco m2 आपको कुछ ऐसा दिखेगा। इसको हम फटाफट यहाँ से ऐसे करके खोल लेते हैं। इस सेक्शन के अंदर हमें सिम निकालने का यंत्र और कुछ ज्ञान की बातें मिलेगी जो हमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम ऐसे ही बता देंगे आपको। और गाइस इसके अंदर आपको मेन देखने को मिलता है आपका, हम सबका स्मार्टफोन, जिसको हम अभी के लिए साइड पे रखेंगे और फटाफट पहले अंदर देख लेते हैं क्या क्या है। तो गाइस अंदर आपको वही चार्जर एंड डाटा केबल्स देखने को मिलेगी, जिसको मैं आपको निकाल के दिखा देता हूँ। गाइस चार्जर अगर आप देखोगे, गाइस एक टेन वोल्ट का नॉर्मल चार्जर है, पर बॉक्स के पीछे लिखा हुआ है कि जो फ़ोन है वो 18 वोल्ट तक फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है और ये पूरी तरह से poco डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट नहीं हुआ है, ये अभी भी एम आई का चार्जर इस्तेमाल कर रहे हैं। और इसके साथ इसके साथ आपको एक टाइप सी पोर्ट मिलती है, जो काफ़ी अच्छी बात है। टाइप सी पोर्ट अगर मिल रही है इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से तो सही बात है। सो गाइस यही है सारे बॉक्स कंपोनेंट। चलिए अब फ़ोन की तरफ बढ़ते हैं। सो गाइस फटाफट आप फ़ोन को निकालते हैं और इसका फर्स्ट लुक देखते हैं। ब्रिक रेड कलर है मेरे पास और ये आप देख सकते हैं कैसा कलर लग रहा है, बहुत बढ़िया वैसे तो देखने का लग रहा है। और poco का जो डिज़ाइन है यहाँ पे वो बहुत बढ़िया लग रहा है। यहाँ पे poco की ब्रांडिंग आपको देखने को मिल रही है। और गाइस इसका जो मैंने वेरिएंट मंगवाया है वो है 6gb रैम और 128gb स्टोरेज, जो काफ़ी अच्छा लग रहा है। पर फ़ोन जो है वो थोड़ा भारी है, इन हैंड फील तो काफ़ी अच्छी दे रहा है।
बाकी बात हम आगे करते हैं। सो गाइस अब बात करते हैं इसके थोड़े ओवरव्यू और बाकी सारी स्पेसिफिकेशन के बारे में। फटाफट पहले unboxing कंप्लीट कर लेते हैं। वाह गाइस, एक बात बोलूँ तो मेरे को डिज़ाइन बहुत अच्छा लगा। इधर एक क्वाड कैमरा सेटअप है पीछे और यहाँ पे एक रियर फिंगरप्रिंट स्कैनर है, जिसकी पोजीशनिंग मैं दिखाऊँ तो अगर मैं फ़ोन ऐसे पकड़ूँ तो बिल्कुल सही पोजीशनिंग दी है, पर अगर ये सेपरेट होता तो ज़्यादा बेटर होता क्योंकि बार बार मेरा हाथ कैमरा पे जा रहा है। और नीचे poco की ब्रांडिंग है और इनका जो एक पॉलीकार्बोनेटेड बैक पीछे आपको देखने को मिल रही है, जिसके ऊपर ऐसे टेक्सचर इसका डिज़ाइन बनाया हुआ है, जिसको मैं माइक के पास जाके आपको सुनाता हूँ, जो मैंने आपको poco C3 में भी बताया था। गाइस सो गाइस अब बात करते हैं इसके थोड़े से ओवरव्यू के बारे में। तो गाइस इधर इस साइड पे आपको volume up and down locker और एक पावर बटन आपको देखने को मिलता है। पीछे मैं आपको बता चुका हूँ। और ऊपर की साइड आपको एक I R blaster देखने को मिलता है। अगर एम आई और poco का फ़ोन है तो गाइस I R blaster तो होना बनता है। और देखा जाए तो कैमरे का बम्प अगर मैं आपको दिखाऊं तो कैमरे का बम्प भी इतना ज़्यादा नहीं है। और इस साइड कोई बटन नहीं है, प्लेन है। और बात अब नीचे की आती है तो नीचे हम सबका प्यारा हेडफोन जैक और दो माइक्रोफोन, टाइप सी पोर्ट और स्पीकर ग्रिल लगी हुई है। सिंगल स्पीकर ग्रिल है और ऊपर एक वाटर ड्रॉप नॉच के साथ 8 मेगापिक्सल का कैमरा लगा हुआ है और ऊपर एक स्टीरियो स्पीकर के लिए एक सेकेंडरी स्पीकर है। सो गाइस फटाफट इस फ़ोन को खोल लेते हैं। सो गाइस जब तक ओपन हो रहा है तब तक गाइस इसके सिम वगैरह भी देख लेते हैं एक बार। सो गाइस इसके अंदर डेडिकेटेड माइक्रो एस डी कार्ड वाली आपको सिम स्लॉट देखने को मिलते हैं, जिसके अंदर आप दो सिम और एक माइक्रो एस डी कार्ड डाल सकते हो। टू फिफ्टी सिक्स जी बी तक एक्सपेंडेबल स्टोरेज आपको देखने को मिलती है। इसको गाइस अंदर डाल लेते हैं फटाफट। अंदर डाल चुके हैं और हमारा फ़ोन खुल चुका है। सो गाइस हमारा फ़ोन खुलने के बाद कुछ ऐसा दिखता है फर्स्ट लुक के हिसाब से। और ऊपर लगा हुआ है कुछ ऐसा वाटर ड्रॉप नॉच आपको देखने को मिलेगी। और वही बिल्कुल सेम यूआई है जैसे poco का था। और गाइज वैसे इसके अंदर कुछ प्री इंस्टॉल ऐप्स भी आपको देखने को ज़रूर मिलेगी। इसको अब अभी हम डिलीट मारेंगे एक एक करके।
और गाइस कुछ बिल्कुल सेम इंटरफेस है जैसे poco और एम आई के आजकल आपको देखने को मिल जाए, बल्कि आजकल तो अब एम यू आई ट्वेल्व के बाद कंट्रोल सेंटर आ चुका है, वो भी इसके अंदर थोड़ी देर बाद अपडेट पुश हो जाएगा पुश हो जाएगा। नीचे ऐप ड्रोर देखने को मिलेगा, इसके अंदर सारी आपकी ऐप्स वगैरह आ जाएगी। और काफ़ी क्लीन you आई है और इसके थोड़े से सॉफ्टवेयर अपडेट्स के बारे में भी जान लेते हैं। सो गाइस पहली बात तो ये 6GB रैम और 128GB की स्टोरेज के साथ आता है और ये एंड्रॉयड 10 पे बेस्ड है और MIUI का 11 वर्जन इसके साथ चल रहा है। और इसके साथ साथ अगर मैं आपको फ्री स्पेस बताऊं तो अभी एक सौ दस G B total free space बची है, जिसमें से काफ़ी फालतू की ऐप इन्होंने खुद डाल के दी है, वो बात अलग है। गाइस बढ़ते हैं अब कैमरा टेस्टिंग की तरफ। तो गाइस अगर कैमरा टेस्टिंग की तरफ बढ़ते हैं तो मैं अगर आपको दिखाऊं तो कैमरा की जो क्लैरिटी है वो काफ़ी अच्छी है। चलो एक दो फ़ोटो लेके देख लेते हैं, एक वन पे लेके देख लेते हैं हम, एक टू एक्स पे देख लेते हैं और एक ज़ीरो पॉइंट सिक्स एक्स पे भी करके देख लेते हैं। तो गाइस पिक्चर की जो ऑप्टिमाइजेशन है वो काफ़ी बढ़िया आ रही है इस समय। और गाइस इसके साथ साथ आपको पोर्ट्रेट मोड, प्रो मोड और पैनोरामा वीडियोस, शॉर्ट वीडियोस का ऑप्शन, स्लोमो वगैरह आपको हर चीज़ देखने को इधर मिल जाएगी। इसके अंदर कुछ ऐसे ऑप्शन है, टाइम लैप्स हो जाता है, शॉर्ट वीडियो के अंदर भी आपको जूम वगैरह करने को मिल, देख मिल जाएगा। गाइस वीडियो में भी काफ़ी ऑप्शन है, वीडियो के अंदर भी आप ज़ीरो पॉइंट सिक्स एक्स तक पीछे कर सकते हो और टू एक्स तक बिल्कुल आगे कर सकते हो। तो गाइस अगर फ़ोटो की बात करें तो गाइस फ़ोटो की क्लैरिटी तो बहुत सही आ रही है। सो गाइस कुछ मैक्रो शॉट्स लेके भी देख लेते हैं। गाइस कैमरा की क्लैरिटी मेरे को बैक कैमरा की तो बहुत बढ़िया लगी है। अब थोड़ा सा फ्रंट कैमरा की टेस्टिंग कर ली जाए। गाइस गाइस काफ़ी अच्छी क्लैरिटी आ रही है, मतलब ऑप्टिमाइजेशन जो है ना इमेज की वो बहुत बढ़िया है इसके अंदर। सो गाइस अगर मैं आपको दिखाऊं तो इसकी ऑप्टिमाइजेशन और क्लैरिटी काफ़ी अच्छी है। आगे बढ़ते हैं, आगे टेस्टिंग अब करते हैं इसका साउंड टेस्ट। मैं आवाज़ फुल पे कर देता हूँ और हम poco के फ़ोन में
So what is up guys, unboxing पे unboxing लेके आएंगे। हमने 2021 का हम एम रखा है कि यार unboxing आपके लिए नहीं छोड़ेंगे और इस बार भी हम unboxing लेके आए हैं poco C3 की। फ्रेम में पूरा दिखाया जाएगा। ये poco C3 इस समय मेरे हाथ में है। इस फोन की आज मैं unboxing review.
सो गाइस काफ़ी अच्छी साउंड है, मतलब जितना मैं सोच रहा था उससे लाख गुना अच्छी मेरे को, मतलब मैं कहूँ तो मेरे को साउंड देखने को मिली, जो काफ़ी अच्छी बात है। साउंड बहुत बढ़िया लगी मेरे को इस फ़ोन। होप सो गाइस आपको वीडियो पसंद आती है, वीडियो पसंद आती है तो लाइक कर दो, शेयर कर दो, कमेंट करके बता दो भाई वीडियो कैसी लगी है। मिलता हूँ मैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।